अब बनाए गोड़ाय चाहिता है पापड़र परीड सब्झी आपको साइड काप बनाए जादी अबशारी ने नुर्मली लोग विली भी लोग खाने में बहुत बनाते एक शाहि सब्झी और खाने में बहुत टेश्टी लगती है अ उसकी मैं आपको रेसिपी दिकाघर है उ लड़ के ती गया ज़मे के विइए तराइब रेगने के हो पडिशी में उइंक में इन धरी का चब लिग दरी जिए नहीं होड़ने के लिए हूं ऑफ चुका है अब अब यह बाच पर चुट कुरां को इसको डाल लए करेंगे को चलाते हुए हम आप सोब खरेंगे सिंट्राइब नहीं कुरीं ये तवा गरम होने रख देंगे इसके ओपर अब तवा रख लिया गेश जला लिया अब इस पर हख सा हम क्रीस कर लेते हैं दवे को इस तरीके से लगाते होए थोड़ा सा क्रीस कर लेंगे इस तरीके से पर आपकड सेक लेते हैं धि ज Gog तेज़ नहीं करूंगी कर आएज जल्दी होगा यह देखें अपना आपोने लग गया अब इस तरह से दबाते हुए किसी चम्मस से या किसी कपड़े से या किसी चीज से भी इस तरह से दबाते हुए इनको हम सेक लेते हैं इस तरह किसे से से शेखेंगे तो पापड बहुत हम देखें तरीके से करते हुए यह देखें कितना अच्छा सिक रहा है ऐसे हम सेक लेगे इसे करते हुए हमने 4 पापड कर लिया है आपकी रिकार्मेंट के इसाब साफ कम जादा तोडा कर सकते हैं यह देखिए मैंने बून्के कर लिया है और यह प्याज होने वाले है इसको प्रेज ने लुए मेल आ टाल दिया प्रच वारे काटें रिवें हैं ए था छूड़ा लसन अद्रण पेश्ट भी ढाल देती हूं याप चाहे तो आप अबोईड़ भी कर सकते हैं अगर लसन अद्रण नहीं हादे तो आप पर चाहे तो और भी कर सकते हैं फोड़ा सा मैंने डाल दिया, यह स्किप भी का चकते हैं, देखे प्याज होने वाले हैं बस इसी स्टेज पे हमने यद्रक और लस्तन का पेस्ट और ग्रेन चिली डाल दिये, इसके चलाते हुआ हम कर लेते हैं, देखे प्याज हो गया है, बस मुझे पांच मिनट के आस पस पांच मिनट के अंदर रेडी हो जाते हैं, तिम पे मेरे को पांच मिनट लगे है, अब इस स्टेज पर हम गैस को बिलकुर सिंद अपेंगे, मसाला डाल लेते आगे का, एक चमच बढ़के धनिया पाउडर, एक चमच बढ़के थोड़ा सा जाज़ा डाल रही हूँ, वन टेबल स्पून से थोड़ा सा गम जीरा पाउडर, वन फोर टेबल स्पून कर मसाला, और हाथ से क्रश करते हुए, एक चमच कास्तोरी में थी, यह देखे चला लेंगे इसको और दो मिनिट मसाले को भून लेते हैं, अच्छों, मसाला भून लिया है, एक से दो मिनिट ही च जलाते हुए हमें बूला, इस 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 पर आप हम तीन टमाटर, ज्यादा बड़े नीते हैं, छोटे ही थे टमाटर में पास, यह मैंने दाल लिया, अब इसको भिलकुल हम चमच को अलग साइड उठा के रख देंगे, और नमक जाल देते हैं, बहुत इजी है, बहुत मिनट के लिए डग के रख दें, दो मिनट हो गया है, एक बर हम चेक करते हैं, टमाटर कितना हुआ है, अभी नहीं हुआ है, दो मिनट हो रहा है, इस स्टेस पर हम इसके अंदर यह घर की फ्रेश मलाई, दो चमच जितना मैं डाल रही हूं इसके अंदर, बहुत अच्छा करें देगी, आप चाहे हैं तो मलाई नहीं हो तो आप क्रीम भी डाल सकते हैं, मैं घर की मलाई डाल रही हूं, इसको भी आम नहीं लाएंगे, बिल्कुल इसको भी स्रुप ढख देंगे, यह दो मिनट हो रखेंगे, दो मिनट में इस दोनो चीजा हमारी हो जाएगे, इसको थोड़ासा मेडियम ग्यास कर लेते हैं और वो हो गया है कि शोड़ासा ग्यास कर बनेंक broad के अब है आइसोग्राम मेने पनीर लिया है इसको क्रम्बल कर लेंगे इस तरीके साथ से आप चाहिए फ्रेश ले लिजे चाहिए पैकेट वाला ले लिजे पनीर आप कोई भी उसकरते है चाहिए आप घर पर बना के यूज कर लिजिए मैं ज्यादा घर पर करती हूं आज मैं बजार बला यूज कर रही हूँ इस तरह से घरंबल करते हुए देखिए घरंबल करते हूँ इसके न्दर हूं ने डाल दो कर दो कि घर वापस से मेडियम कर रेंगे चिल चिंट्व मीडियम इडियर देते हैं अच्छे से इसको 2 मिनिट लिए फिर से रखके कर द्रख देंगे हिल कि फिर से डख के रफते हैं एस स्य दोन मिन डिहाई है ति चोड़ ले के लिए बना सकते हैं देसीगी में भी बहुत अच्छा टेस देगी अब इस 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 पर आप हम घ्यास को बिलकु तिंग रखके यह पापड को मिक्स कर देंगे इसके अंदर कि मैंने पापड दाल दिया पापड का एक अच्छा टेस आता इस रेसिपी से एक बाद जरूर आप ट्राइब करिएगा आप बिलकु लालक टेस्ट की सब्जी बनेगी यह देखिए मिक्स कर लिया बस इस स्टेस्ट पे सिंटू मीडियम गैस रखेंगे और एक बर बस मिक्स करें। थोड़ा देज कर लिया त click our फोड़ा हुआ इसने अलग भाद में बन के रडिये गैस बचनीकरणियद कर लियर उने घर निया से गार् industries कर लेत ये लिजी है हमारी पापड़'s Paneera की सबजी रेडmarket TWO कमें सक्षिन में बताई येगा इस रेसीपी से एक बर बनांती जरूरर, सक्तिसाइज करेंगा और answer